आज के इस वीडियो में देखिए, आज हम जो MP board द्वारा 2025 का न्यू ब्लूप्रिंट जो जारी किया गया है उसको देखेंगे। तो इस क्लास में हम class 11th का इतिहास का ब्लूप्रिंट देखेंगे और आप सभी को जो अब तैयारी करनी है वो तैयारी आपको ब्लूप्रिंट के हिसाब से करनी, आपको काफ़ी मदद मिलेगी। चलिए तो वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। पूरी डिटेल आपको ब्लूप्रिंट में मिल जाएगी। जैसे कि आपका पेपर कितने नंबर का आएगा, तो 80 नंबर का आपका पेपर रहेगा। समय आपको तीन घंटे का दिया जाएगा। चलिए इसके बाद में इकाई एवं विषय वस्तु कॉलम में दिया गया अगले की इकाई पर बांटित अंक, वस्तुनिष्ठ प्रश्न, फिर इसके बाद में अंकवार प्रश्नों की संख्या, दो नंबर वाले प्रश्न तीन अंक के और चार अंक के, ठीक है, और फिर रहेगी आपकी कुल प्रश्न की संख्या। तो देखिए पहला अध्याय है यानी कि आपकी इकाई है लेखन कत्ता और शहरी एवं जीवन, ठीक है। यहाँ इकाई आपकी कितने नंबर की रहेगी, बारह अंक की रहेगी, जिसमें से आपके वस्तुनिष्ठ प्रश्न चार पूछ लिए जाएंगे और दो नंबर के दो प्रश्न, एक पूछा जाएगा आपसे चार नंबर का प्रश्न, ठीक है। तो आपको छोटे छोटे प्रश्न कंप्लीट करने हैं और बड़े प्रश्न कंप्लीट करने हैं और वस्तुनिष्ठ प्रश्न ऑब्जेक्ट कंप्लीट करने हैं। तो कुल प्रश्न की संख्या तीन रहेगी। इसके बाद में है अगली इकाई हमारी तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य, यह इकाई आपकी दस नंबर की रहेगी, जिसमें से वस्तुनिष्ठ प्रश्न पाँच पूछ लिए जाएंगे और दो अंक का एक प्रश्न और एक तीन अंक का प्रश्न रहेगा, ठीक है। तो आपको फोकस पाँच यानी कि वस्तुनिष्ठ प्रश्नों पे भी करने, क्योंकि पाँच अंक का आएंगे और दो नंबर का एक प्रश्न और एक तीन नंबर का, तो कुल प्रश्न दो रहेंगे। इसके बाद में हमारी अगली इकाई है यायावर साम्राज्य, यह इकाई आपकी दस नंबर की रहेगी, जिसमें से वस्तुनिष्ठ प्रश्न पाँच नंबर के आएंगे और दो नंबर का एक प्रश्न पूछा जाएगा और एक तीन नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा। तो कुल प्रश्न की संख्या दो रहेगी। तीन वर्ग, ठीक है, अगली इकाई तीन वर्ग, यह इकाई आपकी दस नंबर की रहेगी, जिसमें से वस्तुनिष्ठ प्रश्न पाँच नंबर के पूछे जाएंगे, दो नंबर का एक प्रश्न और एक तीन नंबर का प्रश्न, ठीक है। तो टोटल प्रश्न की संख्या दो रहेगी। इसके बाद में अगली इकाई बदलती हुई संस्कृति, ठीक है, यह इकाई आपकी बारह नंबर की रहेगी, जिसमें से वस्तुनिष्ठ प्रश्न चार नंबर के पूछे जाएंगे और दो नंबर के दो प्रश्न और एक चार नंबर का प्रश्न, टोटल प्रश्न तीन पूछे जाएंगे।
इसके बाद में हमारी अगली इकाई मूल निवासियों का विस्थापन, ठीक है, यह इकाई आपकी बारह नंबर की रहेगी, जिसमें से वस्तुनिष्ठ प्रश्न चार नंबर के पूछे जाएंगे और दो नंबर के दो प्रश्न और एक चार नंबर का प्रश्न, ठीक है। तो आपको फोकस सभी प्रश्नों पे करने हैं, ऑब्जेक्ट पे भी, छोटे छोटे प्रश्नों पे भी और बड़े प्रश्नों पे। टोटल प्रश्न दो, सॉरी तीन। अगली इकाई है हमारे आधुनिकीकरण के रास्ते, ठीक है, यह इकाई आपकी दस नंबर की रहेगी, जिसमें से पाँच नंबर के वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाएंगे और दो नंबर का एक प्रश्न और एक तीन नंबर का प्रश्न, टोटल प्रश्न दो। मानचित्र वाली जो इकाई है यहाँ आपकी चार नंबर की रहेंगी, जिसमें से चार नंबर का केवल एक प्रश्न पूछा जाएगा। तो आपको केवल मानचित्रों पर फोकस करना है, तो एक प्रश्न रहेगा। तो कुल योग, ठीक है, कुल योग यानी कि यहाँ पे आपको अंक दिए गए हैं नंबर, तो पूरे नंबर कितने रहेंगे आपके पेपर में अस्सी। और वस्तुनिष्ठ प्रश्न बत्तीस नंबर के, दो अंक वाले प्रश्न दस नंबर के और तीन अंक वाले प्रश्न चार नंबर के, ठीक है, चार नंबर के प्रश्न, दो प्रश्न पूछ, तीन प्रश्न। इसके बाद में, ठीक, इसके बाद में आपके चार अंक के चार प्रश्न, ठीक है, कितने पूछे जाएंगे, चार प्रश्न पूछे जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर टोटल जो आपके प्रश्न रहेंगे वो तेईस प्रश्न पूछे जाएंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर एक से पाँच तक तो आपके वस्तुनिष्ठ प्रश्न रहेंगे और छः से तो आपके तेईस तक प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। तो आपको ब्लू प्रिंट अच्छे समझ में आ गया होगा। इसके बाद में यहाँ पर निर्देश दिए गए हैं, आप इनको पढ़ सकते हैं, ठीक है। आपको डाउट यहाँ पे क्लियर हो जाएगा पूरा। तो ये मैंने आपको इतिहास का पूरा ब्लूप्रिंट बता दिया है, तो आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, तो आप अच्छे से इनको कंप्लीट करें और तैयारी आपको ब्लूप्रिंट के हिसाब से ही करनी है, ठीक है।